हेलो माय डियर फ्रेंड, हमारे YouTube चैनल MISSION SUCCESS में आपका स्वागत है। हम आपके लिए CPCT कोर्स के 10 इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस लेके आए हैं। हमारा पार्ट 10 चल रहा है COMPUTER इंट्रोडक्शन। हम आते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पे। भौतिक रूप से मेमोरी कितने तरह की होती है? माय डियर फ्रेंड, ऑप्शन इस प्रकार के हैं। ऑप्शन ए 1, ऑप्शन बी 2, ऑप्शन सी 3 या ऑप्शन डी 4। माय डियर फ्रेंड, यहाँ पे हो रही है भौतिक रूप से मेमोरी कितने तरह की होती है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी 2। भौतिक रूप से मेमोरी जो होती है वो दो तरह की होती है। हम आते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड पे। प्राइमरी मेमोरी को ब्लैंक भी कहते हैं, खालिस्तान सॉरी खालिस्तान भी कहते हैं। ऑप्शन इस प्रकार के, option A main memory, option B cache memory या ऑप्शन सी सेल मेमोरी या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। माय डियर फ्रेंड, यहाँ पे प्राइमरी मेमोरी की बात की जा रही है, इसे हम क्या कहते हैं? और इसका राइट आंसर है क्वेश्चन नंबर सेकंड का option A main memory. Primary memory को हम मेन मेमोरी भी कहते हैं। क्या कहते हैं हम उसे? मेन मेमोरी भी कहते हैं। हम आते हैं my dear friend question number 3 पे। क्वेश्चन नंबर 3, प्राइमरी मेमोरी की स्पीड इंटरनल प्रोसेस की तुलना में खालिस्तान होती है। My dear friend, primary memory की स्पीड की बात की जा रही है, वो इंटरनल प्रोसेस की मेमोरी की तुलना में किस प्रकार की होती है, आपको ऑप्शन में बताना। ऑप्शन इस प्रकार के, ऑप्शन ए धीमी, ऑप्शन बी तेज या ऑप्शन सी एक समान या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। My dear friend, question number 3 का क्या आंसर हो सकता है? इसका right answer my dear friend option B Tej. Primary memory की जो स्पीड होती है वो इंटरनल प्रोसेस की मेमोरी की तुलना में क्या होती है, तेज़ होती है। इंटरनल प्रोसेसर जो होता है वो उसी एक्सेस पर वर्क करता है, बट जो प्राइमरी मेमोरी की जो स्पीड होती है वो इंटरनल मेमोरी से क्या होती है, तेज़ ही होती है। हम आते हैं my dear friend question number 4 पे। ये बहुत I am P question है, इसको आप अच्छे से समझ लीजिए। जब COMPUTER ऑन रहता है तो प्राइमरी मेमोरी सभी निर्देशों को याद रखती है। माय डियर फ्रेंड, बात क्या हो रही है, जब COMPUTER क्या रहता है, ऑन रहता है तो प्राइमरी मेमोरी सभी निर्देशों को याद रखती है, और जब COMPUTER ऑफ हो जाता है तो मेमोरी से भी सभी निर्देश समाप्त हो जाते हैं। COMPUTER की इस भाषा को क्या कहते हैं? माय डियर फ्रेंड, इसका राइट आंसर क्या हो सकता है? इसका ऑप्शन इस प्रकार का, option A RAM, option B ROM, option C C D ROM या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। एक बार और समझाए तो my dear friend question number 4 का किस प्रकार से कि जब COMPUTER हमारा क्या रहता है, ऑन रहता है तो इसमें प्राइमरी मेमोरी जो रहती है सभी निर्देशों को याद रखती है। आपने कई बार COMPUTER चलाया है तो उसमें आपने देखा होगा कि जब भी हम ऑन रहता है तो सभी निर्देशों को याद रखती है, और जब COMPUTER हम ऑफ कर देते हैं तो प्राइमरी मेमोरी क्या करती है, सभी निर्देशों को समाप्त हो जाती है। तो इस COMPUTER में इस भाषा को क्या कहते हैं? My dear friend question 4 का राइट आंसर क्या हो सकता है? इसका राइट आंसर है option A RAM. My dear friend, RAM का जो काम होता है जो रीड करती है डाटा को, इसलिए रीड करती है। हम आते हैं my dear friend question number fifth पे। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, रैम का पूर्ण स्वरूप क्या है? माय डियर फ्रेंड, इस पे रैम का पूर्ण स्वरूप पूछा जा रहा है कि रैम का फुल फॉर्म क्या हो सकता है। इस ऑप्शन इस प्रकार के हैं, रीड एंड मेमोरी या option B repeat access memory या option C random access memory या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। माय डियर फ्रेंड, आपको क्या लगता है रैम का पूरा नाम क्या हो सकता है?
वैसे सभी लोगों को जहाँ तक कि मालूम ही है कि रैम का फुल फॉर्म होता है option C random access memory, random access memory. हम आते हैं my dear friend question number six पे। मेमोरी सेल को खालिस्तान भी कहते हैं। My dear friend memory cell की बात की जा रही है, हम इसे क्या कह सकते हैं? ऑप्शन इस प्रकार के, option A memory location, option B memory light, option C memory room या option D memory block. My dear friend memory cell की बात हो रही है यहाँ पे, तो हम इसको क्या कहते हैं? My dear friend question number six का राइट आंसर है option A memory location. Memory की जो लोकेशन होती है, मेमोरी का जो सेल होता है, उसे कहते हैं मेमोरी लोकेशन के नाम से भी जाना जाता है। My dear friend हम आते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पे। क्वेश्चन नंबर सेवन, प्रत्येक मेमोरी लोकेशन का पता खालिस्तान होता है। My dear friend प्रत्येक मेमोरी की लोकेशन की बात की जा रही है, इसका किस प्रकार होता है? ऑप्शन ए एक समान, या ऑप्शन बी एक समान नहीं, या ऑप्शन सी दोनों ही किस्म का होता है, या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। My dear friend इसका राइट आंसर क्या हो सकता है कि प्रत्येक मेमोरी की लोकेशन का पता बताना है आपको, किस प्रकार हो सकता है, एक समान या एक समान नहीं, या दोनों ही किस्म का, या इनमें से कोई नहीं। My dear friends इसका क्वेश्चन नंबर सेवन का राइट आंसर है ऑप्शन बी एक समान नहीं। में प्रत्येक मेमोरी जो लोकेशन होती है वो क्या होती है, सब अलग अलग प्रकार की होती है, तो वो एक समान पे नहीं रह सकती। हम आते हैं my dear friend question number eight पे। मेमोरी क्षमता किसे कहते हैं? ऑप्शन इस प्रकार के हैं my dear friend. Option A memory की ताकत को, ऑप्शन बी मेमोरी के वजन को, ऑप्शन सी मेन मेमोरी के संग्रहित की जाने वाली सूचना की मात्रा को, या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। मेमोरी की क्षमता की बात की जा रही है my dear friend, memory जो क्षमता होती है उसे क्या कहते हैं? क्वेश्चन नंबर एट का राइट आंसर है option option C main memory को में संग्रहित की जाने वाली सभी सूचना की मात्रा को हम उसकी मेमोरी क्षमता कहते हैं, क्योंकि जो मे, मेमोरी जो होती है वो क्या करती है, सभी जो भी डाटा रहता है उसे संग्रहित करती है और सूचना की जो मात्रा है हम उसे क्या कहते हैं, मेमोरी क्षमता कहते हैं। My dear friend हम आते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन पे। Question number nine, random access memory के तहत मेमोरी खालिस्तान हिस्से को लिखने या पढ़ने के लिए एक्सेस कर सकते हैं। My dear friend यहाँ पे रैम की बात की जा रही है, जो रैंडम एक्सेस मेमोरी है, रैंडम एक्सेस मेमोरी है उसके तहत मेमोरी को हिस्से के लिखने या पढ़ने के लिए किस प्रकार एक्सेस कर सकते हैं। ऑप्शन इस प्रकार के, एक किसी खास किसी खास, ऑप्शन बी छोटे, या ऑप्शन सी बड़े, या ऑप्शन डी किसी भी। My dear friend question number nine का राइट आंसर क्या हो सकता है? इसमें पूछा जा रहा है रैंडम एक्सेस मेमोरी के तहत मेमोरी के किस हिस्से की बात, इस किस हिस्से की बात की जा रही है कि इस हिस्से को लिखने या पढ़ने के लिए एक्सेस कर सकते हैं। My dear friend इस पर ध्यान दीजिए आप, लिखने और पढ़ने की बात हो रही है, तो हम इसका राइट आंसर मान सकते हैं ऑप्शन डी किसी भी। रैंडम एक्सेस मेमोरी के तहत मेमोरी के किसी भी हिस्से को हम लिखने या पढ़ने के लिए एक्सेस कर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि उसके लिए अलग से जगह हो। हम आते हैं my dear friend question number हमारा लास्ट क्वेश्चन नंबर टेन, रोम मुख्य मुख्य मेमोरी का एक ही अन्य हिस्सा है, इसका पूर्ण रूप क्या है? रेम रोम सॉरी रोम की बात की जा रही है यहाँ पे, रोम जो है मुख्य मेमोरी का एक ही अन्य हिस्सा है और इसका पूर्ण रूप क्या है? ऑप्शन इस प्रकार का, इसका फुल फॉर्म पूछा जा रहा है रोम का।
रैम और रोम के ज़्यादा पूछे जाते हैं। Option A read only memory, या option B repeat only memory, या option C repeat only memory, या option D rate of memory. My dear friend, ROM को आप फिर से समझ लीजिए। रोम मुख्य मेमोरी का एक ही अन्य हिस्सा है, वो भी मुख्य मेमोरी के में एक हिस्सा ही है रैम के साथ साथ। इसका पूर्ण रूप क्या हो सकता है, इसका फुल फॉर्म क्या हो सकता है रोम का? My dear friend, question number 10 का राइट आंसर है option A read only memory. RAM का फुल फॉर्म है रीड ओनली मेमोरी। अगर हेलो फ्रेंड, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो अपने फ्रेंड को भी शेयर कीजिए। जय हिंद, जय भारत।